tahalna को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस छोटी सी वीडियो में समझ लेते हैं। tahalna को इंग्लिश में स्ट्रोल, वॉक या एम्बल कहते हैं। स्ट्रोल, वॉक या एम्बल, यानी कि जैसे अगर आप ये कहना चाहें कि दोपहर के भोजन के बाद हम आराम से टहलने गए, तो आप कहेंगे after lunch we went for a leisurely stroll. After lunch we went for a leisurely stroll. या अगर आप ये कहना चाहें कि वे पार्क में टहलने चले गए या पार्क में टहलने गए, तो आप कहेंगे they went for a stroll in the park, they went for a stroll in the park या they went for a walk in the park.
अपनी इंग्लिश को बेहतर करने के लिए ऐसी ही हज़ारों वीडियोस आप चैनल के होम पेज पर जाकर देख सकते हैं और आने वाली ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।